आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे Reliance Capital के बारे में। आज लोअर सर्किट से अपर सर्किट चेंज हुआ है, दस परसेंट का डिफरेंस है। क्या यह प्रिडिक्टेड था कि यहां से बाउंस बैक कर सकता है? जी हां, Technical Analysis के माध्यम से जब से गिरना शुरू हुआ है तब से बताया था ये लेवल वॉच करने का है और वैसा ही एग्जैक्टली हुआ है। आइए चलकर देखते हैं क्यों ये बाउंस एक्सपेक्टेड था और आगे क्या हो सकती है यहां पर रणनीति, कहां तक जा सकता है ऊपर। थोड़ा अभी इन्वेस्ट करने के लिए पेशेंटली काम करना पड़ेगा आपको, अगर आप इसमें निवेश करना भी चाहते हैं। एनसीएलटी का प्रोसेस चल रहा है और कंपनी ने अपने जो उनके लेंडर्स हैं उन सबको बोला है कि आप अपना सबमिट कीजिए सारे के सारे क्लेम, किसका कितना पैसा है उसके हिसाब से फिर एनसीएलटी का प्रोसेसिंग चलेगा। सबसे पहले जो लेंडर्स होते हैं उनका पैसा दिया जाता है, ये चीज आपको समझने वाली है। स्टेक शेयर होल्डर का पैसा सबसे आखिर में आएगा, ये हमने आपको पहले वीडियो में बताया था और इस वीडियो में भी बता रहे हैं। सारी खबर जो है और सारे बेस लेवल जो है वो पिवट पॉइंट के बेसिस पर अवेलेबल होते हैं। देखिए आज शुरुआत में लोअर सर्किट लगा था, बारह रुपए अस्सी पैसे के नीचे काम कर रहा था और बंद होते होते चौदह रुपए के आसपास बंद हुआ है। वॉल्यूम देखेंगे तो करीब एक करोड़ शेयर हैंड एक्सचेंज हुए हैं इसमें और डिलीवरी वाइज रिलेटिवली अच्छी डिलीवरी है। दोस्तों हमने अपने मेंबर्स के लिए पेड महज सिक्सटी रुपीज के चार्जेस पर आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं मंथली। इसमें आपको हर हफ्ते एक स्पेसिफिक स्टॉक जो अच्छा ब्रेकआउट या फिर अच्छा वैल्यू बाय मिल रहा है वो बताएंगे एटलीस्ट वन। आप चाहे तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं, तीन ऑप्शन अवेलेबल हैं और अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी में तो वो भी आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन रहेगा। तो देखिए यहां पर इसने जब एनसीएलटी की न्यूज ब्रेकआउट हुई थी RBI ने टेक ओवर करने के लिए बीस रुपए से गिरकर ये बारह रुपए के आसपास आया था और ये एक्सपेक्टेड था। यहां पर देखिए अगर कैंडल स्टिक पैटर्न फॉलो करेंगे तो ये यहां का लो बना हुआ है बारह रुपए सत्तर पैसे पिछहत्तर पैसे के आसपास और यहां पर इसने हाई भी बनाया था, तो ये एक एक्सपेक्टेड लेवल था। अब अगला क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि क्या यहां से कितनी दूरी तक जा सकता है, तो उसके लिए सबसे अच्छा आपको जो टूल होता है वो होता है फिबोनाची आर्च रिट्रेसमेंट। तो यहां से जब इसने गिरावट शुरू की है, अगर यहां से आप आज का लो बनाते हैं तो सबसे पहला जो इसका अपर लेवल है वो है पंद्रह रुपए नब्बे पैसे का, ये चार्ट पर मार्क करके रखिएगा। दूसरा करीब करीब अट्ठारह रुपए का, तो दो लेवल हैं। अगर किसी वजह से अट्ठारह रुपए के ऊपर चला जाता है जिसकी प्रोबेबिलिटी थोड़ी कम है तो नेक्स्ट target रहेगा इक्कीस रुपए का। जब तक ये एनसीएलटी का प्रोसेस कंप्लीट नहीं होता और इसके एसेट्स को कोई टेक ओवर नहीं करता है, कोई अच्छा बिडिंग नहीं आता है इसके एसेट्स को खरीदने के लिए, ये थोड़ा स्टॉक डामाडोल रहेगा। तो इस बात को समझ के रखिएगा। बुलिंजर बैंड के बेसिस पर लग रहा है कि सत्रह रुपए तक ये जा सकता है ऊपर, यहां से बैंडविड्थ तैंतालीस के आसपास है, तो यहां पर थोड़ा कंसोलिडेशन बनता है। साथ में एलिगेटर इंडिकेटर का लोअर लेवल भी सोलह रुपए उन्नीस पैसे के आसपास है। तो सारे पैरामीटर के बेसिस पर यह लग रहा है कि ये सोलह रुपए तक जाने की कोशिश करेगा। यहां पर सोलह रुपए नब्बे पैसे या सत्रह रुपए के बीच में ये एक लेवल है जो आपको समझना है। आज बाउंस बैक क्यों दिखाया, देखिए अगर आरएसआई का लेवल देखें तो पच्चीस के आसपास है आरएसआई, जो कि एक ओवरसोल्ड जोन में था। तो ये सब चीजें आपको अपने चार्ट पर समझनी है, देखनी है। दोस्तों अगर वीडियो में दी हुई वेरी शॉर्ट वीडियो हम बनाते हैं आपके लिए इंफॉर्मेटिव, अगर अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।
Reliance Capital का जो आज बाउंस बैक आया है, इसको डेड कैट बाउंस भी कहते हैं, क्योंकि कंसिस्टेंटली स्टॉक जीरो पर नहीं जा सकता है, बीच में अप मूवमेंट दिखाता है। यहां सपोर्ट लेवल से बाउंस बैक किया है। क्या सेल करें कि होल्ड करें, कॉमन क्वेश्चन आता है। देखिए दोस्तों, अगर आपके पास यहां पर प्रॉफिट जो भी आपका लॉस है उसको बुक करने की कैपेसिटी है तो हम आपको बोलेंगे सोलह रुपए से सत्रह रुपए के बीच में आप लॉस बुक करने की कोशिश कीजिएगा। इसमें अभी इसमें टाइम करेक्शन भी आएगा, अभी तो प्राइस करेक्शन हो रहा है, टाइम करेक्शन के बाद ही इसमें फ्रेश एंट्री लीजिएगा। ये शायद कुछ दर्शकों को अच्छी ना लगे बात, बट हमारे हिसाब से अभी इसमें एंट्री की आपको जरूरत नहीं है इस लेवल पर। प्लीज कंसल्ट योर फाइनेंशियल एडवाइजर, और अगर आपके हमारे साथ जुड़ना है तो मेल ड्रॉप कीजिए। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।